हेलो गाइस, आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं जितनी भी ऑनलाइन लोन कंपनियां हैं उनके खिलाफ आप लोग कैसे कंप्लेन करोगे आरबीआई को। दोस्तों मैं किसी कंपनी का नाम नहीं लूंगा क्योंकि ये शायद वीडियो डिलीट हो जाए। मेरी काफ़ी वीडियो डिलीट हो चुकी है सिर्फ एक कंपनी की वजह से, तो इस वीडियो में मैं कंपनी का नाम नहीं लूंगा, लेकिन मैं पूरा तरीका बताऊंगा जिससे कि आपकी हेल्प हो जाए और आप लोगों की जितनी भी टेंशन है वो सारी की सारी दूर हो जाए। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आपके पास में लीगल नोटिस आया है, क्योंकि काफ़ी लोगों ने मेरे पास में कमेंट की है, सिर्फ मैं वो कमेंट को उठा के मैं बता रहा हूं कि क्या क्या प्रॉब्लम है। जिन लोगों के पास में लीगल नोटिस आई है मैसेज में, ईमेल पे, तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग कंप्लेन कैसे कर सकते हो। जिन लोगों के पास में मैसेज आया कि आपके ऊपर पुलिस केस हो चुका है, आपको जेल जाना पड़ेगा, अगर जेल नहीं जाना है तो आप सेटलमेंट कर लीजिए, ये मैसेज आया है फिर भी आप लोग इसमें कंप्लेन कर सकते हो। उसके अलावा दोस्तों अगर आपके पास मैसेज कॉल कर करके आपको परेशान किया जा रहा है तब भी आप लोग इसमें कंप्लेन कर सकते हो। अगर आपके ओवरड्यू लगा दी जा रही है बिना बात के तब भी आप लोग इसमें कंप्लेन कर सकते हो। सब्सक्रिप्शन चार्ज के नाम पे आपसे पैसा लिया जा रहा है, आपने पे कर दिया फिर भी आपसे पैसा लिया जा रहा है, प्लान कैंसिल कर दिया फिर भी आपसे पैसा ले लिया जा रहा है। तो दोस्तों आज मैं आपको जो तरीका बताऊंगा, इन सभी दोस्तों जितनी भी प्रॉब्लम है इन सभी प्रॉब्लम का सोल्यूशन सिर्फ एक वेबसाइट में है, जो कि आरबीआई की वेबसाइट है। उसमें आप लोगों को कंप्लेन करना है। कंप्लेन कैसे करना है पूरी डिटेल में इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखना होगा, क्योंकि अगर आप लोग लास्ट तक नहीं देखेंगे तो आप लोग स्टेप को मिस कर दोगे और आप लोग अपनी कंप्लेंट वहां पे दर्ज नहीं कर पाओगे। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग से एक निवेदन है, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल आइकन को ऑल पे सेट कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो गाइस यहाँ पे मैंने साइड में स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर ली, आप लोग देख सकते हो मैं ब्राउज़र पे हूँ। यहाँ पे मैं सिंपल सा वेबसाइट को पेस्ट करता हूँ और इस वेबसाइट की लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, लेकिन ये वीडियो देख लेंगे उसके बाद में आप लोग को कंप्लेन करनी है, वरना आप लोग को समझ में नहीं आएगा। जब मैंने वेबसाइट ओपन की कुछ इस तरीके का इंटरफेस है, तो यहाँ पे आप लोग को काफ़ी सारी लैंग्वेज मिल जाती है, आप लोग अपने हिसाब से यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। अगर आप लोग को हिंदी आती है तो आप लोग हिंदी में कंप्लेन करना चाहते हैं तो हिंदी सेलेक्ट कर लिए, मराठी मराठी, गुजराती गुजराती, अपने हिसाब से आप लोग यहाँ पे लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे मैं इंग्लिश पे सेलेक्ट करके आप लोग को बता रहा हूँ। तो यहाँ पे आप लोग को मैं पहले प्रूफ दे दूँ कि ये आरबीआई की वेबसाइट है। यहाँ पे आप लोग जरूर जाएंगे सबसे नीचे तो आप लोग देख सकते हो कॉपीराइट 2022 और reserve bank of India disclaimer. दोस्तों जितनी भी वेबसाइट होती है उनके नीचे जब जाएंगे आप लोग सेक्शन में तो वहाँ पे आप लोग को उस वेबसाइट का कॉपीराइट जो भी ऑनर होता है उसका नाम मिल जाता है। तो यहाँ पे ये आरबीआई की वेबसाइट है, तो यहाँ पे मैंने आरबीआई के बारे में बता दिया। आप लोगों को कंप्लेंट कैसे करना है ये जान लीजिए। यहाँ पे आप लोग को तीन ऑप्शन मिल रहे हैं, ये देख सकते हैं। सबसे ऊपर सबसे ऊपर वाले में आप लोगों को कंप्लेंट डालनी है। सबसे ऊपर वाले पे मैंने क्लिक किया, उसके बाद में दोस्तों आप लोग को यहाँ पे फिर से लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप लोग सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे हम लोग कंप्लेन करने के लिए आए तो सीधा सा मैं कंप्लेन करना बता देता हूँ। यहाँ पे आप लोग काफ़ी सारी कंप्लेन कर सकते हो, लेकिन मैं अभी लोन कंपनी के बारे में बात कर रहा हूँ, तो लोन कंपनी का ही आप लोग लेके चलिए। यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन आ रहे हैं, तो आप लोग इनमें किसी में भी ध्यान नहीं देना है।
आप लोग को यहाँ पे एक नीचे सबसे नीचे आएंगे तो क्लिक here का ऑप्शन आ रहा है, तो आप लोग को इस पर क्लिक करना है। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करोगे तो दोस्तों कुछ इस तरीके से वेबसाइट ओपन हो जाएगी। एन बी एफ सी, दोस्तों जब भी आप लोग लोन लेते हो तो एक वेरिफिकेशन होता है एन बी एफ सी की तरफ से, दोस्तों उनको भी ये कंप्लेंट जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग को सबसे ऊपर अपना नाम डालना है, उसके बाद में ईमेल आईडी अपनी डालनी है, फ़ोन नंबर आपको अपना डालना है और उसके बाद में आपके नंबर पे ओटीपी आएगा वेरिफिकेशन के लिए। उसके बाद में आप लोगों को अपना एड्रेस डालना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको स्टेट डाल देनी है, अपना पिन कोड डाल देना है, जिसमें स्टार बना है वहाँ पे आप लोगों को अपनी डिटेल डालनी है। मैं एकदम दोस्तों ए टू जेड छोटी छोटी चीज़ें बताऊंगा, तो आप लोगों को वीडियो स्किप नहीं करना है, आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। उसके बाद में दोस्तों आप लोग देख सकते हो यहाँ पे नेम ऑफ कंपनी का पूछ रहा है, तो कंपनी का नाम डाल देना है। कंपनी का नाम अगर आपको शॉर्ट फॉर्म में पता है, क्योंकि 99% लोगों को शॉर्ट फॉर्म में पता होता है, तो आप लोग कंपनी का नाम फुल नेम डाल के उसके बाद में जो भी आपको शॉर्ट नेम पता है, मैं नाम नहीं लूँगा, मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ क्योंकि मैंने अगर इस वीडियो में नाम ले लिया ये वीडियो डिलीट हो जाएगी। तो यहाँ पे आप लोग को उस कंपनी का नाम डाल देना, पूरा नाम डालना है। उसके बाद में यहाँ पे एड्रेस डाल देना है कंपनी का, अगर सेकंड एड्रेस भी है तो आप लोग डाल सकते हो, यहाँ पे थर्ड एड्रेस भी डाल सकते हो। मुझे पता है दोस्तों आप लोगों को किस कंपनी के ऊपर कंप्लेन करनी है, तो यहाँ पे तीन एड्रेस जो पूछ रहा है, तो दोस्तों मुझे तीन एड्रेस पूरी पूरी तरीके से पता है, क्योंकि इनकी तीन ब्रांचेस हैं और तीनों ब्रांचेस का मुझे पूरा एड्रेस पता है। वो एड्रेस मैं यहाँ पे नहीं डाल सकता हूँ, ना मैं आपको दिखा सकता हूँ। तो वो एड्रेस के लिए आप लोगों को टेलीग्राम पे जाना पड़ेगा। टेलीग्राम की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, जो कि दोस्तों वो सारी डिटेल वहाँ पे प्रोवाइड कर दी है। जैसे कि यहाँ पे एड्रेस जो मांग रहा है, यहाँ पे आप लोगों को तीनों एड्रेस मिल जाएंगे। उसके बाद में स्टेट यहाँ पे जो पूछ रहा है, स्टेट के बारे में भी मैंने वहाँ पे डाल दिया है। यहाँ पे आप लोगों को कंप्लेंट टाइटल लिख के आ रहा है, तो यहाँ पे आप लोगों को जो ऑप्शन दिख रहे हैं इनमें से आप लोग को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट कैसे करना है ये जान लीजिए। अगर आपके पास में लीगल नोटिस आई है या फिर आप लोगों को काफ़ी सारी कॉल करके परेशान किया जा रहा है, तो कॉल के लिए दोस्तों तो आपको ये से, सेकंड वाला ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। अगर आप लोग से काफ़ी चार्जेस लिए जा रहे हैं, रेट ऑफ इंटरेस्ट आपसे हाई लिया जा रहा है, तो ये आप लोग को ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक कर देना है। अगर आप लोगों का कोई अदर दोस्तों कंप्लेन करनी है, जैसे कि आपकी सब्सक्रिप्शन चार्ज लिया जा रहा है, वो आप लोग के दोस्तों ओवरड्यू में नहीं जुड़ता है, तो आप लोग अदर का सेक्शन में भी जा सकते हो, या फिर रीपेमेंट से रिलेटेड अगर आपकी कोई प्रॉब्लम है, ये सबसे लास्ट में आप लोग देख सकते हो रीपेमेंट के लिए है, तो इस पर भी जा सकते हो। यहाँ पे आप लोग को अदर पे क्लिक कर देना है, या फिर आप लोग को ये जो मैं रिकमेंड करूँगा चार्जेस वाला, इस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आप लोग अपने हिसाब से कंप्लेन देख लीजिएगा कि कैसे आप लोग कंप्लेन करनी है। यहाँ पे मैं अदर पे सिलेक्ट कर दे रहा हूँ नॉर्मल तरीके से आप लोग बताने के लिए। उसके बाद में आप लोग को यहाँ पे लिखना पड़ेगा कि किस तरी किस बारे में आप लोगों की कंप्लेन है। जैसे कि मान लीजिए एग्जांपल के तौर पे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है सब्सक्रिप्शन चार्ज के नाम पे, कि आप लोगों से चार्जेस लिए जा रहा है, तो यहाँ पे आप लोग को लिख देना उसके बारे में एक छोटी सी लाइन, दो लाइन की होगी दोस्तों वो लिख देना है। उसके बाद में यहाँ पे कंप्लेन डिस्क्रिप्शन लिखना है, तो आप लोगों को डिटेल में इसमें लिख देना, भर भर के लिख देना है। जितने भी दोस्तों ये वर्ड देता है भरने के लिए भर देना है कि ये कंपनी ने कुछ इस तरीके से चार्जेस लिया, कुछ इस तरीके से मेरा प्लान एक्टिवेट किया, प्लान कैंसिल नहीं हो रहा है, ए टू जेड सब कुछ यहाँ पे लिख सकते हो। अगर आपके पास में प्रूफ है कि आप लोगों का प्लान कैंसिल हो चुका है लेकिन आपसे ये एक्स्ट्रा पैसा ले रहा है, तो उसका स्क्रीनशॉट यहाँ पे आप लोग अपलोड कर सकते हो। यहाँ पे अपलोडिंग का भी ऑप्शन दिया हुआ है। उसके बाद में I am not a robot पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद में यहाँ पे आप लोग को सबमिट कर देना है। जैसे आप लोग इतना कर देते हो तो यहाँ पे आपकी कंप्लेन हो जाती है। उसके बाद में आप लोग को वेट करना है 24 आवर्स दोस्तों, यहाँ पे आप लोग को 15 दिन तो मैक्सिमम लगेगा, वेट करना है। अगर आप लोग को अपनी कंप्लेन देखनी है कि आपकी कंप्लेन कहाँ तक पहुँची, तो यहाँ पे ट्रैक योर कंप्लेन का ऑप्शन आ रहा है। जब आप लोग इस पर क्लिक करोगे, यहाँ पे मैं आप लोग को लाइव करके दिखा दूँ, यहाँ पे आप लोग अपने नंबर, मोबाइल नंबर आपने मैंने ऑलरेडी बता दिया। सबसे पहले आपका फ़ोन नंबर, ओटीपी वेरिफिकेशन होगा, वो डालेंगे तो यहाँ पे आप लोगों की कंप्लेन दिखा दी जाएगी। उसके बाद में अगर आप लोग कंप्लेन ऑलरेडी कर चुके हो तो आप लोगों को वहाँ कंप्लेन नंबर मिलेगा, वो यहाँ पे डाल के आप लोग सर्च करके कर सकते हो। या फिर आप लोग के पास में ईमेल आईडी जो आपने डाली है वो ईमेल आईडी डाल के आप लोग अब यहाँ पे कंप्लेन ट्रैक कर सकते हो कि आपकी कंप्लेन कहाँ तक पहुँची है। तो दोस्तों आप लोग कुछ इस तरीके से ऑनलाइन जितनी भी ऑनलाइन कंपनी है दोस्तों लोन प्रोवाइड कर रही है, आपके साथ में फ्रॉड कर रही है या फिर आप लोगों को टॉर्चर कर रही है, मेंटली डिस्टर्ब कर रही है, दोस्तों आपकी हालत इतनी ख़राब हो चुकी है कि आप किसी से बात करने में भी डर रहे हो, तो दोस्तों आप लोग इसी वेबसाइट पे जाके कंप्लेन कर दो, आपकी जितनी भी प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी 101%। तो दोस्तों आई होप आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दे। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दे ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और दोस्तों आप लोग से एक और निवेदन है, मैंने सेकंड चैनल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वो बैकअप के लिए है। बाई चांस ये चैनल डिलीट हो जाता है, क्योंकि मुझे इसमें इस चैनल पर रिस्क रहता है, क्योंकि जितनी भी लोन कंपनियां होती हैं वो चैनल डिलीट करवाने की कोशिश करती हैं, तो वो बैकअप चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हो ताकि आपको अपडेट मिलते रहे लाइफ टाइम। तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों मैं फिर से बोलूँगा लाइक ज़रूर कर दें। और दोस्तों चलता हूँ, जय हिंद जय भारत।